मिस यूनिवर्स इंडिया दो हजार चौबीज का खिताब जीती गुजरात की रिया सिंधा आज नहीं सालों से चला रही अपनी आखों का जादू रिया सिंधा को रविवार को मिस यूनिवर्स इंडिया दो हजार चौबीज का ताच पहनाया गया और वह वैश्विक मिस यूनिवर्स दो हजार चौबीज प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी फाइनल राजस्थान की राजधानी जैपुर में आयोजित किया गया था Miss Universe इंडिया ने Instagram पोस्ट पर Background Music British Rock Band Coldplay के गाने My Universe पर आधारिक किया था उर्वशी रौतेला ने उन्हें यह ताच पहनाया रिया सिंधा ने समाचार Agency A&I से कहा आज मैंने Miss Universe इंडिया 2024 का खिताब जीत लिया मैं बहुत आभारी हूँ मैंने इस मुकाम तक पहुँचने के लिए बहुत मेहंत की है जहां मैं खुद को इस ताज के काबिल समझ सकती हूँ मैं पिछले विजेताओं से बहुत प्रेरित हूँ सोशल मेडिया पर भी सभी रिया सिंधा को धेर सारी बधाई दे रही है और आने बाले प्रतियोगिताओं के लिए शुब कामनाई भी दे रही है 19 साल रिया सिंधा गुजरात के अहमदाबाद की रहने वाली है उनके इंस्टाग्राम बायो के अनुसार वह खुड को TDX स्पीकर के रूप में परिभाशत करती है एक मॉडल होने के अलावा वह एक अभिनेत्री भी है वह वर्तमान में प्रदर्शन कला में ग्रेजुएशन की डिगरी हासिल कर रही है इतना ही नहीं रिया एक फैशन डिजाइनर है जो आधुनिक विरासत को संस्कृती के साथ जोडने की प्रतिभा रखती है Miss Universe India 2024 के फिनाले के लिए क्रिया ने गोल्डन पीच गाउन ड्रेस पहनी थी बॉलिवुड अभिनेत्री और 2015 की Miss Universe India फाइनलिस्ट उर्वशी रोतेलानेरिया को ताच पहनाया और अगले भारत प्रतिनिधी में विश्वास दिखाया पुर्वशी ने कहा मैं महसूस कर सकती हूँ कि सभी लड़किया क्या महसूस कर रही है विजेता अध्भुत है वे Miss Universe में हमारे देश का बहुत अच्छा प्रतिनिधित्व करेंगी और मुझे उम्मीद है कि भारत इस साल फिर से Miss Universe का ताज जीतेगा सभी लड़किया कड़ी मेहंत करने वाली समर्पित और बेहत खूबसूरत है